ओम्हागडेशाय नमा ओम्हागडपतये नमा गडपती हो आज एस्तोलोजी से मैं एस्तोलोजर प्रोफेसर डॉक्टर एके चौवे आप सभी मित्रों का अपने इस यूटूब चैनल पर हार देख स्वागयत और अविन्दन करता हूं मित्रों नमस्कार मित्रों में उपस्तित हूं आप सबसे विशेश चर्चा करने के लिए देखे विशेश चर्चा क्या है मैं जनवरी 2023 मास के लिए हर राशी का राशीवाग दे रहा था उस श्वंखना में आगे बढ़ते बढ़ते आप मैं आखरी तीन राशी पर आगया हूं यहनि मकर कुम अब मैं इन तीन राशी की चर्चा करूँगा इस एपिशोड में पर आप से निवेदन करता हूं कि आप मेरी चैनल को पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करें बेल आइकन को प्रेस करें और नोटिफिकेशन को अन करके और और सिलेक्ट करने तो मेरे अगले सारे वीड तो ग्रेश भगवान आपको ज़रूर आशिवाद पतान करेंगे तो मैं तो मगर राशी के लिए मैं चर्चा करता हूं देखिए मगर राशी के लिए दसमी राशी के हिंद्र में है मगर राशी के लिए लगन भाव में बर्स के प्रारम में ही शुक्र के साथ शनी बैठे ह हुए हैं शुक्र आपके कारिस्थान के स्वामी है क्यों कारिस्थान में तुला राशी है तो उसके लौड शुक्र हो गए तो तुला राशी के दसमिस्थान के दसमिस्थान के कर्मिस्थान के लौड कहा है सप्तम राशी के लौड कहा है केंद्र में पहले बाव में लगन मे शनी के साथ, तो देखिए शुक्र की इस्तिती बहुत अच्छी है, और आपको काल शेत्र में उच्छ सबलता दिला रही है, लेगन में शुक्र बैठे हुए हैं, शनी के साथ मकर राशी में, उच्छ के सनी के साथ, शनी और शुक्र, शुक्र देते गुरू, शनी उनका एक शुक्र से चेला ही समझदी है, शिष्च, तो शुक्र जो है, बहुत अच्छा अपने शिष्च के राथ, अपने शिष्च के घर में बैठे हुए हैं, तो दौसाम इस्तान में उनकी राशी है, उसको अच्छा फल देंगे, और इससे जो है, आपके देखिए, व्यापार म में तरकी, प्रतिष्टा, मान, सम्मान, बेतन, ब्रदी, सब कुछ बढ़िया मिलेगा, और देखिए, मंगल आपके बैठे हैं, पंच हैं बहु में, तिरे जर्मरी को मंगल मारगी हो जाएंगे, और मंगल वहां से देख रहा हैं, अपनी राशी, कौन सी स्कॉर्पी और ब में को लाप देना है, अपनी राशी को जोग रहा है, प्रिष्टिक राशी को, तो मंगल लाभी लाप देखिए, और मंगल जो है, देखिए, फोर्थ हाउस के स्वामी कौन है मंगल है, क्यों फोर्थ हाउस में मंगल की राशी है, केंद्र की मंगल राव बैठे हैं, आपक केंद्र के स्वामी और त्रकॉन में बैठे हुए हैं, तो ये केंद्र त्रकॉन राज्योग बन गया, मंगल जो त्रकॉन में बैठे हुए हैं, पंचम भाव में केंद्र के स्वामी हैं, तो केंद्र त्रकॉन राज्योग बन गया, और एक त्रकॉन को और 11 भाव को देखना ह तो मंगल का बहुत बढ़िया लाम मिलना है आपको और देखिए धन भाव में क्या है कुम्बराशी मगर राशी के लिए धन भाव में कुम्बराशी है जहां 17 जन्वरी को शनी पहुंच जाएंगे और 22 जन्वरी को शुक्र भी पहुंच जाएंगे तो धन भाह में शुक्र औ शनी की यूती बनेगी बाई जन्विर के बाद, उससे पहले खाली शनी की यूती बनेगी मगर राशी बनेगी, मगर राशी बनेगी, तो दूसरे भाह में धन भाह में तो धन की बारस तो करेंगे, शनी मी करेंगे और शुक्र भी करेंगे, तो मग दन वाह में बेठे हुए, तो यहां धन न दन न दे यह तो होई न भी नगता है बहुत धन देंगे अपाड धन देंगे 22 जनुरी को भुव हडिय है जाएंगे ज dependence करम शेत्र को काम से भेपार नोग्ण से तरक्की से धन् फिट धन देंगे शुख्म भेएंगे धन लो मैं आपको धन् से सवामी कार के द्वारा आपको धन क effectivement तो आपको धना से भेपार आप भेपार स...? तो दोनों शनी और शुक्र दोनों धनवाव मिल करके धन की बारिश करेंगे और देखिए शैमें था लगन में मकर राशी है तो वहाँ पर भी पहले शुक्र थे और शनी थे जब शनी मकर राशी में और मकर राशी से कुमर राशी में आए 17 जनवरी को शनी आए और बाई दिम्रों को शुक्र में आ गए और देखिए बुद्ध जो है और सूर्य बार में भाव में है तो वह बिदेश से लाब मिलेगा बुद्ध बिदेश व्यापार से लाब दिलाए और बुद्ध और देखें सूर्य जो है छटे भाव को दिख रहे हैं, तो छटे भावम बुद्ध की अपने राशी है, मितन राशी, तो छटे भाव से जो आपकी भीमारिया है वो दूर हो जाएंगी, रोक से, रिण से मुक्ति मिलेगी शत्व भाग जाएंगी, तो बारमे स्पूर्य बुद्ध छटे भाव को दिख करगे मिश्मन राशी को आपको मगर राशी भाव को बहुत लाग दे रहे है और देखिए आपका पूर्ण सब मिल्ला है सब ग्रयाओं का ब्रस्पती जरूर देखिए तीसरे भाव में बैठे हैं लेकिन उनकी दस्टी वहां से तो ब्रस्पती भी आपको बाग बढ़ा करके अच्छा लाग दिला रहे हैं और राहू चोते भाव में आपके सोच को बढ़ा रहे हैं आप सुख भाव के साथनों को जुटाएंगे और सुख मंगल उसको स्वामी है और मंगल तो खुद पंचयम भाव में बैठे हुए ब भाव जो है आपके मस्टेथ में नहीनी सोच पड़ा करेंगे सुख शाधनों के लिए और राहू जो है आपके कर्म रापलाव बैठेर हं हाला कि दर्सों में द्श्म नेрь होते हैं उनद्रस्टी दारी है तो पढ़ रहे हं तो द्रस्टी दोरह ही आप राई-निती छेतर लाब पाएंगे शरकाली करतें ल सपिकिंद काम आपका मैं आप काम परक्राइब this रही है तो बहुत नहीं मतलगा मैं बढ़ा गाइमे सकते हैं तो बहुत नहीं Coming के बा से सुक्रिपी आदागे साहिं थन की पिरी बहुत शित्रता हैं कि तो बहुत बढ़िया यानि बुद्ध जो है जरूर मैंना बताया कि अभी अस्थ चल लाई थे लेकिन वो तेरे तरवरी को जब उद्रित हो जाएंगे और अठारे तरवरी को मारगी हो जाएंगे तो फिर बिदेश व्यापार से और जादा लाग दिलाएंगे उजी तवस्था म मारगी वस्था में बुद्ध आगाई तो बिदेश व्यापार से बहुत जादा लाग दिलाएंगे और छटे हाउस पर दिश्ची पढ़ रही है तो आपके रोग से रण से मुक्ति दिलाएंगे बहुत जादा क्योंकि जब अस्थ है तो उनका असरकाम हो गया लेकिन 18 जन दिलाएंगे जब सूरी वहां से बादा जाएंगे सूरी माकर में आ चाहिए तो बुद्ध जोए अस्थ सखना चाहएंगे तो उद्ध जोए फिर आपको बिदेश व्यापार चटा लाएंगे रोग से रड़ से मुक्ति दिलाएंगे और देभ गुरुव самानिया पहले बर कुम्ब राशी के लिए धन वहाव में वरस्पती की इस्थिति पढ़ गई मीन दाशी है तो धन वहाव में वरस्पती की इस्थिति बहुत ही अच्छी है धार्में छेत्रों में आपको देखे धन का थोड़ा खर्चा करना पड़ सकता है और लाप भी करेंगे बहुत यह के मुद्र ळाशी है तो मंगल की चौते भाव में घृषुम्ट देखे और मंगल देखिए तेरे जन्वली को मार्णी को मार्णी हो जाएंगे अभी तो मार्णी हो जाएंगे तो कि इसके बाद तो औह अच्छा लाप देएंगे और दृस्में बाव पर धृति डालना है 13 जनवरी को जब मंगल मार की हो गए तो और तेजी का लाब देंगे, इस पीट बढ़ जाएगी होंगी, बहुत बढ़िया, 14 जनवरी को देखिए सुरी मकराशी में आ जाएंगे, सनी और शुक्र के पास, 17 जनवरी तक रहेंगे तो 3-4 दिन का त्रिगही योग बनेगा, त् शुक्र के पास जो आगे, त्रिगही योग बनेगा, तो खर्चों में तो ब्रदी बिलाएगी, क्योंकि बाल में वावे बनना है वो, थोड़ा खर्चा तो बढ़ेगा उससे, लेकिन लाभी मिलेगा विदेश ते, और विदेश जानने में खर्चा बढ़ेगा, विदेश का योग आपके बाल में वावे बनना है, यात्राय भी होंगी और लाभी मिलेगा, अच्छा देखे, शनी शुक्र का इस महा में उत्रार्द में लगन में आ जाएंगे कुमराशी में जब, शनी और शुक्र दोनों ही, महीने के उत्रार्द में, शुत्र दिन वाजी को जब एक, दो, तिन, चार, पांच, साथ, आठ, नो, दस, यानि कर्म शेत्र को भी देखेंगे, शनी की दसम दस्टी जो है, कर्म शेत्र को देखेंगी, जा मंगल की दस्टी भी पढ़ रही है, तो मंगल की दस्टी भी पढ़ रही है, शनी की दस्टी भी पढ़ रही है, कर्म श और शुक्र भी है वाई जनविर को आगए तो प्रती पत्ने के बीद में अच्छा प्रेम संबन होगा व्याबार में अच्छा लाब मिलेगा पार्टनर्स का अच्छा तो मिलेगा बहुत ज़र्दस जो मिलना है अच्छा प्रोसू सब्सक्रय पार्टनर्स को अच्छा प्रटनर्स को अच्छा पार्टनर्स में अच्छा प्रिय। संबंद बहुत जबर्दस परिवार के पनिपध्नी के विच थे अंदब प्म बढ़िया बहुत बढ़िया और देखिए अठाराय जल मरे से जब बुद्ध उधित अवस्था में जाएंगे तो बुद्ध भी जो हैं बहुत बढ़िया कुमुराशी के जातों को धन्य जान से बढ़ देंगे, बुद्ध व्यापार से, बिदेश व्यापार से, बहुत जगार से, और राहु जो है देखिए, थर्ड हाउस में बैठ करके, राहु देखेंगे कहा भागे भागे, तो भागे में भी बर्धन करेंगे, कम बाजिद़ नहीं करें wonderful कुछ ने कुछ बढ़ा कि बढ़ा ने आगा तोव भागी बिद्धन होगा ऑश़एंगी आपने नहीं नहीं सोच आंगी मैं लास्ट राषी पया, आक्री राषी эп formally? अब आक्री राषी करें मीन राषी मीन राषी के लिए, मीन राषी के स्वामे देव गुरु बर्सत्ति परतवान में प्रतम भाव में लगन में वराजवान है, बारे में बरस्त्ति गुरु देव आपके जीवन में नवीन तल आ रहे हैं देखिए। शुक समर्दी दे रहे हैं जातके बेक्टितों नवीन जयानवान, नीतवान, धनवान, कर्म शील बना रहे हैं। साथी साथ पत्ति में विशेष प्रेम देकर बैवाईक जीवन को अच्छा बना रहे हैं ब्रस्पति लगन में बढ़करके सप्तम को देख रहे हैं और नाइन्थ हाउस में भागे में स्वामी मंगल नाइन्थ हाउस में देखे मंगल जो है विश्छा में अच्छा के लिए धनुराशी जो है नाइन्थ में आती है ना तो वहां से द्थीयर नाइन्थ हाउस सऻय में नाइन्थ ह्यूस में करन जेखे में दशयियर देखे ओफिर मतिनतिन गया हैं और सुरे वहा हैं और खुण में नायुत॥ लेकिन देखिए मंगल जो है अभी कहा है तीसरे भाव में मीन राशी के लिए और मंगल भागी भाव के स्वामी है इस्कोर्पियो को देख रहे हैं मंगल तीसरे भाव से तो मंगल तीसरे भाव है जात्रों को प्राक्रमी परस्वी बना रहे हैं और देखिए, भागी भाव को दिखके भागी बढ़तर करना है, तीसरे भाव मेठ करके, तो भागी बढ़ेगा तो पैसे ही आएगा ना, यानि ब्यापार में तरक्षी होगी, नोक्री में तरक्षी होगी, धनलाब होगा, बेतन ब्रद्धी होगी, मान सम्मान मिलेगा, और देखिए, यह सब जो है, मंगल जब तेरे जर्वादी को मारगी हो जाएंगे, तो इस सब बहुत तेरी से आगे बढ़ेगा, अभी मंगल भक्री हैं तो थोड़ा सुस चल जाएगा, तो टेंथ दाउस में धनुराशी, जिसमें स्वामी बरस्पती है, उच्छे के लगन मे कार्षेत्र में सरकारी लोक्री में तरक्की दिलाएंगे देखिए आपको, सरकारी काम में से लाब दिलाएंगे, सरकारी ठेक आओकर से काम से लाब दिलाएंगे, सरकारी काम से और राजिनितिक छेत्र में भी स्वाद दिलाएंगे, बुद्धी फोचल दिलाएंगे, जहा तो यह स्थिती 10 थाउस और 4 थाउस के प्रणाव में आती जिला जेगी कि बुद्ध तो सुर्य और सनी तो आगे बढ़ गे पर बुद्ध तो वही रहेंगे ने 10 थाउस में तो बुद्ध जब मार्गी हो जाएंगे उजय तब समय जाएंगे यानि 18 जन्वरी के बाद तो औ हैं आगे तो कोंध तो यह सी बाद अगे पर ब्यापार में तरक्किल् aun नौक्री मैं तरक्किक और चौछ очी बुद्ध जा रही हो की तो तफ्नोवी तरक्कि कूर्य उस्षे पर्ली जंग तक का्ल जवरी को सुर्य जिर चल जाएंगे अगले तृसी में में उस से पर जाम तुो उत्णू राशी में बटकार शूरी भी गण को ऑथा हो देखरे तो शुक भाँ को देखरे थै अब धुद्ध भी देखरे थै अब बुद्ध जब मारगी हो गए और उदित की अवस्था में आगे चौजर जनुरी से अठारे जनुरी को मारगी हो गए तो और तरी से लाब देंगे, आपको ब्यापार में लाब देंगे, और सुक वहाँ में लाब देंगे तो सूरशुक्रशन्री का मकर रासी में, 11 दौज में, 14 जर्मेड से 17 जर्मेड तक त्रग॥ जोग बने। वो लाब इस्थान में मीन के जातों को धन लाब देखा शुक समध्दी बढ़ाईगा क्योंग Lesson क्यार मा जो हाउस का क्या है लाब का हाउसै तो लाब के हाउस में तीन तीन क्लेका योग बना है लाब का हाउस का मतलग क्या है मगाररशी में उसके बाद फिर कुम राशी में तो ले आएंगे तो वहां पर कुम राशी में शनी का उच्छ का यूग बनेगा 22 जन्मनी से लेकर वहां पहुँचकर वह वह बेदेश से लाप दिलाएंगे और यहां तो खर्चा हो गए होगा क्यों शुक्र और सुरी दो दो गए बार में बैठेंगे तो थोड़ा खर्चा तो कराएंगे तो देखिए बार में वहाँस में जब आज आएंगे दोनों तो विदेश से लाप दिलाएंगे दिलाएंगे अच्छा धन वहाँ में राहु धन का विस्तार तो करेंगे राहु का काम विस्तार करना है जिस देगे बैठते में राशी वालों के लिए लगन में बरस्पती केवल बरस्पती लगन में बटना ही मीन राशी वालों के लिए सौने में सुवागा है बहुत जवर्दस लाँ मिलने बहुत अच्छी है और ब्रस्पती के उपाई भी करने अगर आप थोड़ा सा पीला रुमाज जीम में रखें पीला गाय को पीला हली लगा के आठा खिलाएं लोगा बना करके और मस्तिक्स पर तिलक लगाएं पीला चंदन का तो लाँ मिलेगा तो आप मीन राशी वालों को तो बहुत जवर्दस बहुत जवर्दस खाली प्रस्पती का योग ही बहुत जवर्दस लाँ दे रहा है तो वही मीन राशी वालो मगर राशी वालो और धन्नु राशी वालो तीनों के लिए ये जनुरी 2013 का मास बहुत जवर्दस लाँ दे र रहा है शुक दे रहा है नोगरी में तरक्ष ere